सेप्टेंबर 2020 का राशी फल कन्या राशी वालू के लिए आपके सामने प्रेस्तुत करते हैं और जैसा कि हमने यह आपर कैप्शन में लिखा है क्या जानना चाहेंगे किसने कहा मेरे हो जाओ और उसे आपको खोने से डर लगता है यह कोई तो हैं जो आपको खोने से डरते है यह कौन हैं जिन को मतलब आप इतने प्रिये हो कि वो डरते हैं कि कहीं आप खोना जाओ और किसने आप से कहा कि मेरे हो जाओ हम इसके बारे में जरूर बात करेंगे इसी वीडियो में पूरी की पूरी सीरियसनेस के साथ में और राशी फल हम शुरू करते हैं आपके लिए आपने राशी फल फल्ड से शुरूब करते हैं सबसे पहले आपके लिए हेल्द की बात करते हैं और कन्या राशी वालों को खासी जुकांब ये काफी ज़ल्दी जल्दी सताते है एक्चुली में, महलब इनकी जो हेल्थ है वो बड़ी नाजुक टाइट की होती है, और कन्या राशी वाले नाजुक होते भी और बड़िया इंसान होते हैं मुझे बड़े पसंद है और यहां पर ऐसा लग रहा है कि थोटे मुटे हेल्थ के इस्यूज आपको हो सकते हैं सेप्टेंबर के महीने में मौसम बदलेगा थोड़ा सा अब हम गर्मी से सर्दी की तरफ अग्रसर होंगे तो थोड़ा-थोड़ की जो है जो वर्गो राशी वाले होते हैं पर्फेक्ट माने जाते हैं पर्फेक्शन बिल्कुल बहुत ज्यादा प्रिय होता है उनको अब अपने जो पर्फेक्शन है वो थोड़े से आप अपने खान पान में भी लेखे आई है कन्या राशी वाले एक आर्टिस्टिक लो आड़ी आपका साथ देगी और हम आगे बढ़ते हैं बात करते हैं एजुकेशन के लिए कोई भी छेत्रों वर्गो राशी वाले जो है वो विल्कुल महाँ पर अपने लिए एक नया मुकाम बनाते हैं और एजुकेशन में भी इनको पूरी सफलता मिलेगी इस पार बस अपने आपको डिस्ट्रैक्ट ना होने दे किसी भी तरह से कोई भी एमोशनल हैं कोई भी एमोशनल इशूज हैं लाइफ में उनको बैट करके सुलजा लीजिए लेकिन अपनी पढ़ाई से कंप् ag把 career के जो समबंदित होते हैं जो teeth Ce caria R的是 tireश करते हैं कन्यारा शीवाल स्वा करते हैं लेकिन क्यूंकि शुरूबाती जो साल है कन्यारा शी परोटीव सब कुछ संगर्स में क्या होता है कि कई बार वह अपने nature के विप्रीत भी carriers में चले जाते हैं लेकिन जो यह शोक हैं जो एक अर्टिस्टिक जो एक फलेवर हैं इनकी लाइफ में हमेशा बना रहता है तो यह जो carrier में generally वर्गो राशी भालों के double carriers देखे गहे हैं कि एक जो है जो इनकी main जो जिसमें बाकी में भर्गों की खासियत यह हैं कि इनकी दूसरी इस्किल है वो भी वायवल होगी यह उससे भी फैसे कमा सकते हैं तो यहाँ पर दोनों के दोनों के अपके शानदार चलेंगे और आपको हर स्क्राइब कार से आपको सहयोग मिलेगा अपने जो आपके जूंर और सेुनियर्स हैं उनका भी आपको सहयोग बिलकुल पूरी तरीक से कोई भी यहां पर दिक्कत है नहीं और आपको चाहने वाले आपको हमेशा हर जगा पे मिलेंगे आपके केरियर पे हूं चाहा वो किसी भी उसमें हो आप बड़ी जल्दी नॉटिस किए जाते हैं बर्कन्या राशी वालों को पहुत जल्दी नॉटिस किए जाता है और एक बार उनको पता लगता है कि यह कुन्राशी के हैं अब हम बात करते हैं अब किसी बात करेंगे लव की थोड़ी देर में तो अबी आगे चलते हैं हम फिनेंस की उपर फिलाल कि फिनेंस की इस्तिति बढ़िया है जेनरली क्या है कन्याराशीवालों को धन गमाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ती है ये एक पैराडॉक्स है लाइफ संगर्स से भरी हुई है और पैसा कब ऐसा घमाने की बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ रही ये क्या हो है भई लेकिन जो शुरुवात के जो 30-30 साल है वो बड़े संगर्स में गोजरते है कन्याराशी वालो की लेकिन जैसे ही वो 35-36 पार करते है उनकी लाइफ में एक जो है नया पन आने लगता है और वो जीवन के उतरार तो बहुत ही शांदार तरीके से बहुत ही फेमस और बहुत ही शांदार होकर के गोजरते हैं कन्याराशी वालो की इस मईना अपका फिनेंस बड़ी है आपके पास में काफी सारा पैसा आएगा इवन एक्स्ट्रा मनी भी आएगी अगर आप उनसे कुछ भी खरी सकते हैं और गाड़ी खरीद लो नए कपड़े खरीद लो जो मर्जी है खरीद लो आपकी मर्जी है बट आपके पास में जो एक्स्ट्रा मनी है वो इस पार आने की पूरी पूरी उम्मीद है और ऐसा भी हो सकता है कि कई सोर्सिस से पैसा है आपके पास में अब हम बात करेंगे आपके लिए लव की बात के वही कन्या राशी वालों को यह है कि वही अब एक पेराडॉक्स है कि कन्या राशी वालों की लाइफ में जो इनके पीछे भागता है यह उसको नहीं चाहते और यह जिसको चाहते हैं वह इनको नहीं चाहता लोग इनके पीछ थिसे लोग अपने दिल लेके गूमते हैं और यह उनको घास नहीं डालते और यह जिन पूर जिंदगी में चाहते हैं वो इनको घास नहीं डालते ठीक है तो इस तरह की femme कई वर्गों की life होती है और love life आप किसी भी चरण जाएंगे पूरी तरीके से अगर आप एक सौ दोड़ सो लोगवाओं के भरे हुए रूम में भी अगर आप एंटर होंगे और आपको कोई नहीं जानता है आप सिर्फ आप कन्या राशी आपकी खासियत है आपके उपर अटेंशन वाद 10 मिनिट के बाद आपके उपर आना श काफी बिखरे हुए रिलेशन शिप यह एक नॉर्मल कहानी है कन्या राशी वालों की एक रिलेशन शिप के बाद दूसरा रिलेशन शिप उसके बाद तीसरा लेकिन कन्या राशी वालों का मोटो है दोखा देंगे नहीं दोखा खालेंगे लव लाइफ शांदार रहेगी अब उनकी बात करेंगे और जो सेकिंड हाफ है वो तो आपके लिए यादबार बनेगा और इस महिने में आपके बड़े भी होंगे इसमें और कुछ अगस्त में और कुछ सेप्टेंबर में आपके बर्डेज भी होंगे तो इस प्रकार से जो है आपको पूरा अटेंशन आपके उपर है इन दोनों महीने में औगस्त में भी और सटेंबर में भी सटेंबर में विश्वीश तॉर पर आपके उपर आप बड़े के मंत हैं आपके जो है इसमें जनम दिन आयेगा आपका सर्टेनली पूरा टेंशन आपके ऊपर है आपको लाओंड अफेक्शन आपको हर प्रकार से मिलेगा चाहे आप शादी शुदा हों चाहे आप नहीं हो शादी शुदा है तो और भी बड़िया आपके पार्टनर का आपको जो है पूरा अटेंशन मिलेगा रही आपके पार्टनर आपको खुश करने कोशिश करेंगे अब यहाँ पर हम आगे बात करते हैं आपको बड़े सहेज रखा जाता है आपको बड़े ही प्यार से रखा जाता है उस ग्रूप के अंदर कॉंप्टीशन आपके सामने ठरता है नहीं किसी के साथ में आपका कॉंप्टीशन है नहीं राइट और कॉंप्टीशन की आपको किसी से कोई करने की जरूरत है नहीं क्य तो यहाँ पर friendship में जो है अच्छी friendship कायम रहती है और ऐसा दिखा गया है कि कन्या राशी वालों के बच्पन के दोस्त भी होते हैं अब यह है कि कुछ कन्या राशी वालों की life में movement शुरुबात सी आ जाता है लेकिन बच्पन के दोस्त मिलेंगे आपको ऐसे ऐसे दोस्त और बिल्कुल अभी तक friendship कायम है तो friendship के इसाफ से September का महीना मैं वोलूँगा शांदार अति उत्तम आपको आपके बड़ डेज पे अगस्त में और September में दोनों में आपको आपको आपके पुराने दोस्त आद करेंगे पुराने दोस्त आपको मिस करते है राइट अगर आप इसादी शुदा है जिन से आपकी शादी नहीं वो फईजो आपसे शादी करना चाते थे वह अभी भी आपको मिस करते हैं करते हैं तो आगे बात बात करते हैं आपके लिए आपके लिए family की बात करते है श्यkenki family का महौल कैसा रहे Allah करनियर AASH हालो की family थोड़ासा जो है किसी भी प्रकार के किसी भी प्रकार के जो है बाद बाद criticism से बचें पीछे किसी की भी बैक बाइटिंग ना करें ओके बस बाकी सब बढ़ी आए फैमिली में माहौल अच्छा रहेगा और आप के लिए ट्रेवल की बात के इट्रेवल के लिया डीओ मैं अभी तक तो कहता ही आ रहा हूं जबसे ये बाहर जो है कानिया शुरू ही है कि अर देखो भाई बिलकुल भी जो है वो हो जाईए मतलब क्या बूलते हैं प्रेक्टिकल हो जाईए वेवारिक हो जाईए आपको लगे बाहर जाना है तो आप पूरी साथदानी से बाहर यह लेकिन एस्ट्रोजी के हिसाब से गरवन देखने कुछ ना कुछ तो निकली आता है कि भी चले जाओ मत चले जाओ यह कर लो वो कर लो बट प्रैक्टिकल एडवाइस अभी यह है कि भाई बिलकुल अपने आपको सेफ रखिए और जो है मतलब किसी प्रकार के अताम जाम म ना फसे हैं राइट अब हम बात करेंगे जो कैप्शन हमने आपर लिखा है आपके लिए कि इस कैप्शन का क्या मतलब है क्या जानना चाहेंगे किसने कहा मेरे हो जाओ और उसको आपको खोने से डड़ लगता है यह तो बहुत सारे लोग वागए वही आपके चारो तरफ आप जिदर निगार डोड़ाओ आपको यह भीड़ी भीड़ा है ऐसे लोगों कि आपको बहुत सारे लोग वागए आपको काओगा कि प्लीज मेरे हो जाओ राइट कन्याराशी वार लोगों को और सैगी वार लोगों को इस तरह की जो प्रेम के जो अफर्स हैं वो खूब हो जाओ लेकिन क्योंकि आप क्योंकि एक कन्याराशी जो हो काफी एक्टिव राशियों मैंसे नहीं मानी है नहीं है काफी थोड़ा से स्लो राशी वाले होते हैं हर काम आराम से करते हैं परफेक्टली करते हैं ओके तो यह जो आपके आसपास हैं आपके आपको कोई आपके आसपास आपके admirer होंगे बहुत सारे मैं ये भी बता देता हूँ कि किस किस तरह के होंगे कन्या राशी वालों की नम mostly जो हो S से शुरू होते हैं बड़े बड़े popular S वाले S नम से होते हैं अब जो अब जो राशी नम का पहला अक्षर होगा वो चाहिए कुछ भी हो बड़ जो ये S एम और ये वाले जो हो अपस में अच्छे मिल जाते हैं तो यहाँ पर ये जो गंचारशी वाले हैं इनको ये जो जो आपके होना चाहते है यह हो गए मकर सैगी हो गए आपके आपके मीन राशी वाले होगए राइत आपके तोरस वाले आपको एक तरीके से दिखते हैं बही चलो ठीक है वो दी likewise you but कभी हिम्मत नहीं होगी उनकी क सब्सक्राइब आपके सामने आगे बूल सकेंगे मैं आपसे प्रेम करता हूं या मतलब I want to go with you और जिसके जिसके साथ में आप relationship में हो राइट उनको आपको खोने से डर लगता है especially उनको थोड़ी सी insecurity उनको रहेगी क्योंकि जो जिस तरह का attention आपको मिलता है बाकी जनता से बाहर और मैंने आप जब कभी बाहर जाते हो everybody sees you तो उनको थोड़ी सी महाँ पर एक insecurity आ जाती है और आपकी life में ऐसा ऐसे व्यक्ति ऐसे आपकी girlfriend boyfriend आपकी wife आपकी husband जरूर होंगे जो कि आपको खोने से डरते हैं right यह एक बहुत ही एक नाजुक feeling है बहुत ही एक यह मैं बोलूँगा की बहुत ही एक यह प्राउड feeling है और बहुत ही एक यह मैं लवेबल feeling है कि कोई तो है जो आपको खोने से डरता है ठीक है जी तो channel subscribe कर लिजे and thank you very much for watching and all right God bless you take care see you soon very soon indeed yeah